द थ्री फ्रेंड्स ये है आज की इंग्लिश की शॉर्ट स्टोरी। इस स्टोरी को करेंगे हिंदी में ट्रांसलेट और स्टोरी के हेल्प से आप इंग्लिश के हर एक स्ट्रक्चर को बारीकी से सीख पाएंगे और समझ पाएंगे। इसके साथ ही साथ कई सारे इंग्लिश के नए वर्ड मीनिंग भी यहाँ पर आप सीखेंगे और जो Grammar का पार्ट है उसको भी यहाँ पर कवर करेंगे बेसिक से एडवांस तक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। द थ्री फ्रेंड्स, यहाँ पर तीन दोस्तों की बात हो रही है और यहाँ पर आर्टिकल लगा है, यानी कि द आर्टिकल लगा है। इन तीनों दोस्तों का जिक्र स्टोरी में हो चुका है। सभी दोस्तों की बात नहीं हो रही, स्पेशल कुछ खास तीन दोस्तों की बात हो रही है, इसलिए द आर्टिकल। आगे देखें, वन डे एक दिन, थ्री फ्रेंड्स तीन दोस्त, सी की सेकेंड फॉर्म है सौ, इसे सौ पढ़ेंगे ना कि सा। एक दिन तीन फ्रेंड्स ने देखा, ये सिंपल पास्ट का एफर्मेटिव सेंटेंस है। अब क्या देखा? अ रुपी, एक रुपी कॉइन, मतलब एक रुपए का सिक्का। कहाँ पर देखा? ऑन द रोड, यानी कि सड़क पर देखा। तो ये सिंपल पास्ट का सेंटेंस है। एज द क्योंकि, एज द क्योंकि, the three of them, three of them saw, यानी कि उन तीनों ने, सॉ देखा, सी की सेकेंड फॉर्म, द कॉइन उस कॉइन को। यहाँ पर देखा कि आपने अ कॉइन लिखा था, अ रुपी कॉइन, क्योंकि पहले पता नहीं था कौन सा कॉइन। फर्स्ट बार हमने उसका इंट्रोडक्शन दिया, पहली बार उसको इंट्रोड्यूस कराया उस सिक्के को, लेकिन फिर दोबारा से इस सिक्के की बात हुई तो यहाँ पर अ आर्टिकल नहीं लगा, द आर्टिकल। अब ये नोन हो गया है ये सिक्का। फिर इसी की बात करेंगे तो बार बार द लगेगा आर्टिकल, यानी वो वाला सिक्का जिसकी पहले बात हो चुकी है। As the three of them saw the coin, उस कॉइन को, क्योंकि उन तीनों ने एक साथ देखा, at the same time, at the same time एक साथ सेम ही समय पर। ईच यानी प्रत्येक ने, ईच ने क्लेम्ड, क्लेम से claimed, second form simple past का वाक्य है, दावा करना। इट यानी दावा किया, हक जताना। तो तीनों ने क्लेम्ड इट यानी उसका खुद का होने का दावा किया, क्लेम्ड किया। दैन फिर दे उन्होंने, डिसाइड से डिसाइडेड तय करना, फैसला करना। दैन दे डिसाइडेड उन्होंने फिर तय किया, फैसला किया कि दैट दे वुड, not fight. वो क्या नहीं करेंगे? फाइट नहीं करेंगे। तो वुड के साथ फर्स्ट फॉर्म आ रही है, सेंस गा गे गी वाला ही आ रहा है। यहाँ पर देखिए ये डिसाइडेड वर्ब की सेकंड फॉर्म है, यहाँ पर विल की सेकंड फॉर्म वुड का प्रयोग हुआ है। जब हम बीते हुए समय में फ्यूचर की बात करेंगे, गा गे गी का सेंस आएगा तो विल की जगह वुड आएगा और इसके साथ फर्स्ट फॉर्म आएगी, नेगेटिव है, अगर नेगेटिव सेंटेंस होगा तो ये वुड के बाद में आपको नॉट लगाना है, ये रहेगा स्ट्रक्चर का फॉर्म, ऐसे स्ट्रक्चर को आप बनाएंगे। तो यहाँ पर दूसरी चीज़ है कि डिसाइडेड वर्ब की सेकंड फॉर्म है तो हम इससे इससे लगने वाला सेंटेंस भी, इसके साथ अटैच होने वाला सेंटेंसेस भी हम जो है वर्ब की सेकंड फॉर्म के साथ बनाएंगे, इसलिए वुड लगा है। सीधी सी बात है कि पास्ट में फ्यूचर की बात करते हैं तो विल की जगह वुड का प्रयोग होता है।
But they would buy some eatable with the money. But they वे खरीदेंगे, बाय मतलब खरीदना, वुड के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, सम कुछ, ईटेबल खाने योग्य, आ, खाने योग्य कोई चीज़, विद से किससे, the money, money से उन पैसों से, उस कॉइन से, एंड शेयर यानी कि बांटेंगे, it equally. तो वुड के साथ ये बाय हो गया और ये शेयर हो गया, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है। सिंपल पास्ट का ही ये वाक्य चल रहा है। The first one यानी कि पहला जो है उसने कहा, said, the first one said I want, मैं चाहता हूँ, आई और वांट। यहाँ पर इन्वर्टेड कॉमा के अंदर ये सेंटेंस दिया गया है, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का ही सेंटेंस है, यानी कि वर्ब के साथ, सब्जेक्ट के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म वांट का प्रयोग हुआ है। फिर यहाँ पर देखेंगे to eat, I want to eat मतलब मैं चाहता हूँ, टू ईट का मतलब है यहाँ पर खाना। ये जो टू ईट है ये इन्फिनेटिव है, टू के साथ अगर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है यानी कि बेस फॉर्म आती है तो उसे इंग्लिश की ग्रामर की भाषा में इन्फिनेटिव कहा जाता है। इनके अपने फंक्शन होते हैं, जैसे कि यहाँ पर इसका काम क्या है, I want मैं चाहता हूँ क्या, तो क्या का जवाब टू ईट में आ रहा है, तो ये वांट का ऑब्जेक्ट है, एज अ ऑब्जेक्ट यहाँ पर इन्फिनेटिव का यूज़ किया गया है, एज अ सब्जेक्ट भी इसका यूज़ किया जाता है। तो इस तरीके से इसके अपने इन्फिनेटिव के अपने फंक्शंस होते हैं। I want to eat something, तो यहाँ पर वर्ब सिर्फ वांट है, ये टू ईट वर्ब नहीं है, क्रिया नहीं है, ऑब्जेक्ट के रूप में इसका प्रयोग किया गया है। I want to eat something which taste sweet, यहाँ पर टेस्ट ई एस लगा है, सिंपल प्रेजेंट का ही ये वाक्य है, मतलब मैं कुछ, मैं चाहता हूँ खाना, समथिंग यानी कुछ जो जो क्या हो, जिसमें स्वाद, मीठा स्वाद होता है, ऐसा खाना चाहता हूँ। यहाँ पर टेस्ट में ई एस लगा है तो समथिंग के साथ जो वर्ब आएगी उसमें क्या होगा, वर्ब में एस या ई एस लगेगा, सिंगुलर इसको माना जाता है। आगे देखें, द सेकंड फ्रेंड सेड, यानी जो दूसरा वाला फ्रेंड है उसने कहा, बट अब क्या कहा, इन्वर्टेड कॉमा के अंदर है, तो उस टाइम में यानी जिस टेंस में बात की थी उसी में है, यानी प्रेजेंट टाइम में, तो ये प्रेजेंट टाइम का ही रहेगा इन्वर्टेड कॉमा के अंदर पार्ट। जैसे कि but I am feeling hungry, am, am हो गया या इज़ आर हो गया और वर्ब में I N G लग गया, मेन वर्ब में I N G लग जाता है तो वो प्रेजेंट का कंटिन्यूस टेंस हो जाता है। रहा है, रही है, रहे है, इस तरीके से उसकी पहचान की जाती है। कंटिन्यूटी को वो वाक्य दर्शाता है। और सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग हम is am are helping verb का प्रयोग करेंगे। सब्जेक्ट यहाँ पर आई है, आई है इसलिए हमने एम हेल्पिंग वर्ब का प्रयोग किया है। तो फील मतलब लगना, I am feeling hungry, मुझे भूख लग रही है। I want, मैं चाहता हूँ, टू ईट खाना, तो टू ईट यहाँ पर इन्फिनेटिव है, वॉन्ट यहाँ पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, सिंपल प्रेजेंट का वाक्य है। अ लॉट ऑफ थिंग्स, बहुत सारी चीज़ें, और यहाँ पर देखिए टू फिर फिलअप ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है यानी बेस फॉर्म। तो I want to eat, मैं खाना चाहता हूँ, अ लॉट ऑफ थिंग्स, अब क्यों खाना चाहता हूँ, क्यों, फिलअप भरने के लिए, माई हंग्री मेरा भूखा स्टमक, यहाँ पर हंग्री एडजेक्टिव है और टू फिलअप यहाँ पर इन्फिनेटिव है। ये जो टू ईट दिया गया है इन्फिनेटिव, ये वांट का ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट के सेंस में इसका प्रयोग हुआ है। और यहाँ पर देखेंगे तो ये ऑब्जेक्ट नहीं है, यहाँ पर क्या सेंस आ रहा है कि I want to eat a lot of things, मैं खाना चाहता हूँ बहुत सारी चीज़ें। वाई, क्यों, क्यों यानी पर्पस यहाँ पर कारण शो हो रहा है, मेरा जो भूखा पेट है उसको भरने के लिए, तो के लिए इसकी हिंदी में के लिए अर्थ होगा। और यहाँ पर ये टू इन प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म इन्फिनेटिव, पर्पस उद्देश्य कारण को यहाँ पर शो कर रहा है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। एट दिस, इस पर द थर्ड सेड, तीसरा, तीसरा जो है उसने कहा, बट लेकिन I am feeling thirsty, अब यहाँ पर मैं क्या हूँ, मुझे प्यास लग रही है, मैं प्यासा हूँ। I am feeling thirsty, मुझे प्यास लग रही है। वी मस्ट, मस्ट जब हम ज़्यादा आवश्यकता के, मस्ट यानी बहुत ज़्यादा ज़रूरत हो ऐसा हमको दिखाना हो वाक्य में, और बहुत ज़्यादा जिसकी संभावना हो ऐसा हमको दिखाना हो वाक्य में, वहाँ पर हम मस्ट का यूज़ करेंगे।
आ वी मस्ट और मस्ट के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग होगा, मतलब हमें क्या करना चाहिए, और चाहिए के सेंस में भी इसकी हिंदी में पहचान होगी, सकता है के सेंस में भी होती है। तो वी मस्ट ड्रिंक समथिंग यानी कि हमको आ, क्या करना होगा, होगी के सेंस में भी होगी, ठीक है। तो वी मस्ट ड्रिंक समथिंग, हमको क्या करना चाहिए कि कुछ पीना चाहिए। दैट जो क्या करे, would quench my thirst to, जो क्या कर सके मेरी जो, यहाँ पर क्वेंच थर्स्ट का मतलब है प्यास को बुझाना, जो मेरी प्यास को बुझा बुझा दे। तो यहाँ पर देखिए वुड के साथ क्वेंच थर्स्ट वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग हुआ है। तो वुड का प्रयोग यहाँ पर एक अलग है, यहाँ पर हो रहा है संभावना के सेंस में, पॉसिबिलिटी के सेंस में, मतलब कि ऐसा हमको कुछ पीना चाहिए जिससे कि पॉसिबिलिटी क्या हो कि मेरी जो प्यास है वो बुझ जाए। तो वुड का यूज़ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ पॉसिबिलिटी के लिए, संभावना के लिए भी। एन ओल्ड मैन सॉ, देखा, देम आर्ग्यूइंग। अब यहाँ पर देखें, एक ओल्ड मैन ने, एक बूढ़ा आदमी वहाँ से जा रहा होगा, जो भी कुछ हो, एक बूढ़े आदमी ने देखा, ये सिंपल पास्ट का वाक्य है। देम, यहाँ पर देखिए आर्ग्यूइंग यानी कि आर्ग्यू का मतलब होता है बहस करना, और आईएनजी लगा है बहस करते हुए, कोई काम करते हुए किसी को देखा, ऐसी फीलिंग आती है, तो वो प्रेजेंट पार्टिसिपल होता है। प्रेजेंट पार्टिसिपल वर्ब में आईएनजी के साथ आते हैं। जैसे कंटिन्यूस टेंस में भी मेन वर्ब में आईएनजी लगा रहता है तो वो प्रेजेंट पार्टिसिपल एक्शन के सेंस में काम करते हैं, और इस तरीके से किसी को कुछ करते हुए देखा, ऐसे सेंस में एडजेक्टिव के एडजेक्टिव के रूप में भी प्रेजेंट पार्टिसिपल का जो होता है काम होता है। तो यहाँ पर as a adjective present participle का यूज़ किया गया है। An old man saw them arguing, उनको कुछ करते हुए देखा, बहस करते हुए देखा, तो ये प्रेजेंट पार्टिसिपल है। ही लेड टू, यहाँ पर देखिए लीड टू का मतलब होता है नेतृत्व करना भी होता है, किसी को कहीं पर लेकर जाना, ऐसे सेंस में, लेकर जाने के सेंस में भी होता है। तो ये लीड टू की सेकेंड फॉर्म है लेड, लीड की सेकेंड फॉर्म लेड, और टू कहीं प्लेस, कहीं किसी स्थान की ओर लेकर जाना। तो ही लेड देम, वह कौन, ही यहाँ पर कौन है, ओल्ड मैन है, वो क्या है, लेकर गया अ फ्रूट शॉप, एक फलों की दुकान पर। द, ये भी सिंपल पास्ट का वाक्य है, द ओल्ड मैन टुक। अब यहाँ पर देखिए पहले जब ओल्ड मैन आया, पहली बार हमने इसको इंट्रोड्यूस करवाया तो एन यानी एन आर्टिकल का यूज हुआ, लेकिन फिर दोबारा से जब इसकी बात आई तो हमने जो है द आर्टिकल का यूज़ किया है, क्योंकि अब हम उस उसके लिए हम नोन, अब वो जो ओल्ड मैन है वो हमारे लिए नोन हो चुका है, पहले से उसकी बात हो चुकी है। तो द ओल्ड मैन मतलब वो वाला बूढ़ा आदमी जिसकी पहले बात हुई। टेक की सेकेंड फॉर्म टुक है, तो टेक का मतलब लेना, तो लिया यहाँ पर सिंपल पास्ट का वाक्य है, वर्ब की सेकेंड फॉर्म है। तो उस बूढ़े आदमी ने लिया, क्या लिया, द रुपी कॉइन, जो वो रुपी कॉइन था, सिक्का था उसको, तो द आ रहा है आर्टिकल।
फ्रॉम दैम यानी फ्रॉम से, दैम यानी उनसे, उनसे लिया। एंड बाय के सेकेंड फॉर्म बॉट यानी खरीदा। अ स्मॉल, जब एंड कंजंक्शन से हम दो पार्ट्स को ऐड करते हैं तो यहाँ पर देखें वर्ब को, यानी एक वर्ब वाला सेंटेंसेस, सेंटेंस है उसके बाद भी ये वर्ब जुड़ी है तो सेकेंड फॉर्म में ही आएगी, सेम पैटर्न वाली ही वर्ब होगी। अ स्मॉल बंच ऑफ, एक छोटा सा बंच ऑफ ग्रेप्स, एक छोटा बंच का मतलब गुच्छा, अंगूरों का गुच्छा खरीदा। किसने? बूढ़े आदमी ने। He said, उसने, किसने? ओल्ड मैन ने कहा, you can eat it, you मतलब और कैन फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज़, कोई काम कर सकते हो उस सेंस में, सकता है, सकती है, पॉसिबिलिटी के सेंस में भी होता है कैन का यूज़, एबिलिटी के सेंस में भी यूज़ होता है, किसी से आप इनफॉर्मल वे में परमिशन लेते हैं तो उस सेंस में भी होता है। तो तुम क्या कर सकते हो, you can eat it, तुम इसे खा सकते हो, because क्योंकि it is, reason दिया है कि it is sweet, वो क्या है, मीठा है। इज़ का यूज़ कर कर हम विदाउट एक्शन वाले सेंटेंसेस बनाते हैं, प्रेजेंट इनडेफिनेट टेंस में एक्शन वाले बनते हैं और विदाउट एक्शन वाले सेंटेंसेस भी बनते हैं जहाँ पर सब्जेक्ट के बारे में कुछ बताया जाता है। Is M R के बाद में एडजेक्टिव का यूज़ होगा, नाउन का यूज़ होगा। तो यहाँ पर स्वीट देखेंगे तो एडजेक्टिव है। इट कौन, यहाँ पर इट कौन है, अंगूरों का जो गुच्छा उसकी बात हुई है तो वो कैसा है, मीठा है। It is sweet. It आगे देखें, it is, इसी के बारे में बताया कि it is अब कैसा है, ठीक है, स्टेट अवस्था की बात की जा रही है, कोई एक्शन नहीं हो रहा है। It is in large numbers, it is in क्या है, ये लार्ज नंबर्स में है, बड़ी संख्या में है। As one of you, as यानी कि जैसा कि वन ऑफ यू तुम में से एक ने, तुम में से एक ने विश्ड, विश के सेकेंड फॉर्म यानी कि आशा की, इच्छा की, डिजायर होना, ठीक है, आशा करना, इच्छा करना, इच्छा की थी। एंड सिंपल पास्ट का वाक्य, एंड it is juicy, रसीले भी हैं ये, रसवा, रसदार भी है। It is juicy, सो इसलिए it will quench your thirst, अब वो क्या कर देंगे, तुम्हारी जो आ, प्यास है उसको बुझा देंगे। विल के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, फ्यूचर की बात हो रही है, फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस भी है और थोड़ी सी देर में होने वाला टाइम भी फ्यूचर के सेंस में यूज़ किया जाएगा। पॉसिबिलिटी के लिए भी विल का यूज़ किया जाता है। It will quench your thirst यानी कि ये तुम्हारी प्यास बुझा देंगे। I guess, अब I guess, guess करना, अनुमान लगाना, तो मैं क्या करता हूँ, अनुमान लगाता हूँ कि you, you won't, will not का कॉन्ट्रेक्शन है, शॉर्ट फॉर्म है, will not का वोंट और विल के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज़ होता है। वोंट फाइट नाउ कि I guess मतलब गेस करना, मुझे विश्वास है कह सकते हैं, अंदाज़ा के सेंस में, अनुमान के सेंस में कि अब तुम क्या नहीं करोगे, अब तुम जो है लड़ाई नहीं करोगे, ऐसी संभावना है। ठीक है, संभावना वाली फीलिंग भी आती है विल से और फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस के लिए भी विल का यूज़। द थ्री फ्रेंड्स, तीनों दोस्तों, दोस्त क्या हो गए, एग्रीड, एग्री से एग्रीड वर्ब की सेकेंड फॉर्म, सिंपल पास्ट का वाक्य, सहमत हो गए। एंड फिर दूसरी वर्ब को जोड़ दिया एंजॉयड, एंजॉयड का मज़े लेना, आनंद लेना, द ग्रेप्स, फिर उन्होंने क्या किया, जो है ग्रेप्स का आनंद लिया, उनके मज़े लिए, मतलब उनको खाकर उनका आनंद लिया। The three friends agreed and enjoyed the grapes. तो एग्रीड और एंजॉयड वर्ब की सेकेंड फॉर्म, सिंपल पास्ट का एफर्मेटिव सेंटेंस है। तो यहाँ पर ये थी शॉर्ट स्टोरी। तो यहाँ पर मैंने टेंसेस के हर एक स्ट्रक्चर को डिटेल में समझाने की कोशिश की थी। उम्मीद है आपको समझ में भी आए होंगे। कुछ एडवांस जैसे प्रेजेंट पार्टिसिपल का यूज़ हुआ है तो वो किस तरीके से यूज़ हुआ है, कैसे वर्क कर रहा है, वो सभी बताया है। तो उम्मीद है आपको समझ में भी आए होंगे हर एक सेंटेंस।